हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो फिर से मैं हाजिर हूँ 8 जनवरी 2021 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चन के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, 50 करोड़ या फिर इससे ऊपर के सभी पेमेंट्स के लिए एल आई ई सिस्टम यानी लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम किसने इंट्रोड्यूस किया है? तो लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम ये इंट्रोड्यूस किया है आरबीआई ने। किसने? आरबीआई ने। ये देख लीजिए, आरबीआई ने उन सभी पेमेंट्स के लिए जिनकी ट्रांजैक्शन वैल्यू 50 करोड़ या फिर इससे ऊपर है, उनके लिए legal entity identifier system introduce किया गया है। देखिए, आप आरटीजीएस या फिर NEFT, national electronic fund transfer, इनसे अगर आप पेमेंट ट्रांसफ़र करते हैं और आपकी वैल्यू 50 करोड़ या फिर इससे ऊपर की है तो आपको एक लीगल एंटिटी आइडेंटिफाई करने के लिए दी जाएगी। ये एक यूनिक आइडेंटिटी होगी, आप याद रखिएगा। 20 डिजिट, डिजिट का नंबर होगा एल आई ई, जो हर यूनिक जो पर्सन होगा उसको प्रोवाइड किया जाएगा 50 करोड़ या फिर इससे ऊपर के फिनेंशियल ट्रांजेक्शन के लिए। तो आरबीआई ने लीगल एंटिटी आइडेंटिफायर सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया है। तो आरबीआई के बारे में जान लीजिए, आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा 1 अप्रैल 1935 को कोलकाता में इसकी स्थापना हुई थी। बाद में 1937 को इसका हेडक्वार्टर कोलकाता से मुंबई ट्रांसफर कर दिया गया। 1949 को आरबीआई का नेशनलाइजेशन हुआ और उसी वर्ष बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट भी पास हुआ था। आरबीआई के फर्स्ट गवर्नर कौन थे? Osborne Smith. फर्स्ट भारतीय गवर्नर कौन थे? सी डी देशमुख। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? ट्वेंटी फिफ्थ शक्तिकांत दास। और जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक होती हैं वो आरबीआई की सेकंड शेड्यूल में लिस्टेड होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली आरबीआई द्वारा, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक को कॉमर्शियल बैंकिंग लाइसेंस प्राप्त हुआ है। आपको बताना है शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर किस इंडियन स्टेट में स्थित है? तो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक का हेडक्वार्टर है यूपी, यूपी के सहारनपुर में। ये देख लीजिए, रिसेंटली, अ, आरबीआई द्वारा जो शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसको कॉमर्शियल बैंकिंग का लाइसेंस प्राप्त हुआ था। अप्रैल 2021 से शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक अपनी कॉमर्शियल बैंकिंग स्टार्ट कर देगी। आप देखिएगा, शिवालिक जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है ये फर्स्ट अर्बन कोऑपरेटिव बैंक थी जिसको स्मॉल फाइनेंस बैंक का लाइसेंस मिला था। आप देखिएगा, आपको पता ही है स्मॉल फाइनेंस बैंक ओपन करने के लिए मिनिमम पेड अप कैपिटल कितनी होनी चाहिए? 200 करोड़ की नहीं, 200 करोड़ होनी चाहिए। तो ये एक फैक्ट बहुत काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता होना चाहिए। शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक की बात करें तो 1997 में स्थापना हुई थी और क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था, इसका हेडक्वार्टर है सहारनपुर में। एमडी एंड सीईओ कौन है? सुवीर कुमार गुप्ता। किसने डिसाइड किया है कि वो भारत गृह रक्षा, भारत गृह रक्षा नाम की एक insurance, home insurance policy provide करेगा जो कि नेचुरल कैलेमिटीज़ के खिलाफ रिस्क प्रोवाइड करेगा। रिसेंटली I R D A I, I R D A I ने अनाउंस किया है कि वो भारत गृह रक्षा होम इंश्योरेंस पॉलिसी लॉन्च करेगा। ये एक स्टैंडर्ड पॉलिसी होगी जो नेचुरल कैलेमिटीज़ के खिलाफ हमें इंश्योरेंस प्रोवाइड करेगी। तो भारत गृह रक्षा ये होम इंश्योरेंस पॉलिसी कौन लॉन्च करेगा? I R D A I. I R D A I ने यह भी अनाउंस किया है कि वो भारत लघु उद्यम सुरक्षा ये भी अनाउंस करेगा पॉलिसी। ये जो भारत लघु उद्यम सुरक्षा पॉलिसी है इसमें क्या होगा, अगर एक ही जगह पर यानी एक लोकेशन पर फाइव करोड़ पाँच करोड़ से ऊपर की मशीनरी लगती है और वहाँ पर कोई लॉस हो जाता है तो भारत लघु उद्यम सुरक्षा पॉलिसी के तहत आपको रिस्क कवर प्रोवाइड किए जाएंगे। तो ये दो पॉलिसी याद रखिएगा आप, भारत लघु उद्यम सुरक्षा और भारत गृह रक्षा, ये दोनों I R D A I द्वारा अनाउंस की गई पॉलिसी हैं। I R D A I की बात करें, insurance regulatory and development authority of India, 1999 में एक्ट पास हुआ था उन्नीस सौ निन्यानवे में, उसी के द्वारा I R D I को सेटअप किया गया था। पहले इसका नाम था insurance regulatory and development authority of India, बाद में ऐड कर दिए के I R D A I कर दिया गया। देखिए इसका हेडक्वार्टर स्टार्टिंग में दिल्ली में था, बाद में 2001 में इसका हेडक्वार्टर हैदराबाद ट्रांसफ़र कर दिया गया। तो हेडक्वार्टर याद रखिएगा हैदराबाद में है इसका। टोटल टेन मेंबर होते हैं और फाइव फुल टाइम होते हैं। चेयरपर्सन कौन है? सुभाष चंद्र खुंटिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। RBI reserve bank of India ने जो pib है, पेमेंट्स इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, इसके लिए ऑपरेशनल गाइडलाइंस जारी कर दी हैं। आपको बताना है पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड, इसका टोटल कॉर्पस कितना है? तो इसका टोटल कॉर्पस है 345 करोड़ रुपीस। कितना है? 345 करोड़ रुपए। आरबीआई द्वारा payment infrastructure development fund announce किया गया था, आपको मैंने पढ़ाया था। इसमें क्या होता था, जो पीओएस टर्मिनल लगते हैं बैंक या फिर नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज के द्वारा, उसमें पीओएस टर्मिनल लगाने के लिए सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है आरबीआई द्वारा। अगर आप फिजिकल पीओएस लगाते हैं तो फिजिकल पीओएस के कॉस्ट का थर्टी परसेंट या फिर फिफ्टी परसेंट तक आपको सब्सिडी प्रोवाइड की जाती है। ये जो पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड है, इसके द्वारा टीयर थ्री और टीयर सिक्स सिटीज़ पर फोकस किया जाएगा पेमेंट एक्सेप्टेंस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने के लिए, यानी पीओएस लगाया जाए, कार्ड स्वैपिंग मशीन लगाया जाए, बाकी सारी फैसिलिटीज़ जो है डेवलप करने के लिए पेमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट फंड बनाया गया था आरबीआई द्वारा। टोटल कॉर्पस कितना है? 345 करोड़ रुपीज़ का ये कॉर्पस है। और जो pib है ये तीन वर्षों के लिए कार्य करेगा, एक जनवरी 2021 से स्टार्ट हो जाएगा, आप ये देखिएगा। और इसको बाद में फ्यूचर में दो वर्षों के लिए और बढ़ाया जा सकता है, बढ़ाया जा सकता है। ये जो 345 करोड़ रुपीज़ हैं, इसमें से ढाई करोड़ जो है आरबीआई देगा और 95 करोड़ जो वो कार्ड नेटवर्क होगा वही देगा, वीज़ा मास्टर जो भी होगा वो। और ये जो pib है इसके मैनेजर कौन होंगे? तो डेप्यूटी मैनेजर होंगे बीपी कानूनगो। कौन है? बीपी कानूनगो pib फंड के मैनेजमेंट को देखेंगे, जो कि आरबीआई के डेप्यूटी गवर्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, All India Gem and Jewellery Domestic Council, इसके नए चेयरपर्सन कौन चुने गए हैं? तो recently Ashish Pethe, Ashish Pethe All India Gem and Jewellery Domestic Council के नए प्रेसिडेंट चेयरपर्सन चुने गए हैं। ये हैं आशीष पेठे, ये All India Gem and Jewellery Council के नए चेयरपर्सन चुने गए हैं दो वर्षों के लिए। आशीष पेठे चेयरपर्सन हो गए। वाइस चेयरपर्सन कौन चुना गया है? संयम मेहरा। संयम मेहरा आप देखिएगा। पेठे जो है अभी तक वेस्ट जोन के चेयरपर्सन थे All India Gem and Jewellery Domestic Council के, अब ये जो है चेयरपर्सन होंगे। ये जो All India Gem and Jewellery Domestic Council है 2005 में इसकी स्थापना हुई थी, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है और नॉन गवर्नमेंट कंपनी है, आप देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा South Asia Group for Energy इसकी स्थापना की गई है। आपको बताना है South Asia Group for Energy के हेड कौन होंगे? तो इसके हेड होंगे राम विनय शाही। कौन होंगे? राम विनय शाही। ये देख लीजिए, ये हैं राम विनय शाही, ये South Asia Group for Energy के हेड होंगे। ये फॉर्मर यूनियन मिनिस्टर हैं मिनिस्ट्री ऑफ पावर के, Ram Vinay Shahi South Asia Group for Energy के हेड होंगे। ये South Asia Group for Energy है क्या? साउथ एशिया रीजन में एनर्जी सिक्योरिटी आर्किटेक्चर पर ध्यान देगा, यानी एनर्जी सिक्योरिटी को कैसे इंश्योर किया जा सकता है, इसके लिए सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा South Asia Group for Energy बनाया गया है, जिसके हेड होंगे राम विनय शाही। ये जो सेज है South Asia Group for Energy, इसको मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के अंतर्गत जो Research and Information System for Developing Countries है उसके तहत लॉन्च किया गया, आप इतना याद रखिएगा। तो राम विनय सॉरी हाँ राम विनय शाही का नाम याद रखिएगा, सेज के हेड होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया ने किस कंट्री के साथ मिलकर medium range surface to air missile M R SAM missile का सक्सेसफुली टेस्ट किया है? तो एम आर सैम मिसाइल का इंडिया और इसराइल ने साथ मिलकर टेस्ट किया है। किसने? इंडिया और इसराइल ने साथ मिलकर M R SAM medium range surface to air missile system का टेस्ट किया है। आपको याद ही होगा डी आर डी ओ और इसराइल की एरोस्पेस इंडस्ट्रीज साथ मिलकर इस मिसाइल सिस्टम पर कार्य कर रही थी। इस मिसाइल की जो रेंज है वो 50 टू 70 किलोमीटर है, 50 से 70 किलोमीटर की रेंज में इनेमी को डिस्ट्रॉय कर सकती है एस आर सैम मिसाइल। आप याद रखिएगा, sorry M R SAM missile. Barak eight M R SAM missile kit हुई, स्पाइस बॉम्ब हुए, फाल्कन अबॉक्स हुआ, ये सारे इसराइल के ही हैं, तो इनके नाम जरूर याद रखिएगा। इसराइल की बात करें तो कैपिटल क्या है? जेरूसलम। प्राइम मिनिस्टर कौन बने हैं? बेंजामिन नेतन्याहू। करेंसी क्या है इसराइल की? इजरायली सेकेल। और पार्लियामेंट का नाम क्या है इसराइल की? नेसेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ministry of Port Shipping and Waterways इन्होंने अनाउंस किया है कि वो Sagarmala sea plane services introduce करेगा कुछ सेलेक्टेड रूट्स पर। आपको बताना सागरमाला प्रोजेक्ट कब लॉन्च किया गया था? तो जुलाई 2015 में सागरमाला प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था। जो पोर्ट्स हैं इंडियन पोर्ट्स, उनको डेवलप करने के लिए सागरमाला प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया था मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के द्वारा।
ये देखिए, पोर्ट लेड प्रॉस्पेरिटी सागरमाला का मोटो है। मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने अनाउंस किया है कि वो कुछ सेलेक्टेड रूट्स पर Sagarmala sea plane services launch करेगा। इंडिया की फर्स्ट सी प्लेन सर्विस कहाँ स्टार्ट हुई थी? केवडिया गुजरात में, जो स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है वहाँ पर। देखिए, इसके लिए यानी सागरमाला प्रोजेक्ट के लिए सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी लिमिटेड एक स्थापित की गई थी और जो ये Sagarmala sea plane services start करने की बात की गई है, ये अभी अंडमान निकोबार लक्षद्वीप और गुवाहाटी रिवर फ्रंट, उमरांसो रिजर्वायर जो असम में है, या फिर यमुना रिवर फ्रंट दिल्ली, यहाँ पर स्टार्ट करने की योजना बनाई जा रही है। सागरमाला प्रोजेक्ट की बात करें तो जुलाई 2015 में लॉन्च किया गया था। कंट्री के लॉजिस्टिक सेक्टर को बेहतर करने के लिए ये सागरमाला प्रोजेक्ट लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग द्वारा। जो पोर्ट है उनको डेवलप करने का काम करेगा ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है राष्ट्रीय कामधेनु आयोग, इन्होंने अनाउंस किया है कि अब एक एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, कामधेनु गौ विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जाम। आपको बताना राष्ट्रीय कामधेनु आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो दो वर्ष पहले यानी फरवरी 2019 में राष्ट्रीय कामधेनु आयोग की स्थापना हुई थी। ये देख लीजिए, राष्ट्रीय कामधेनु आयोग इन्होंने अनाउंस किया है कामधेनु गौ विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, जो कि एक ऑनलाइन एग्जाम होगा और ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी 2021 को ऑर्गेनाइज किया जाएगा फोर कैटेगरीज में। प्राइमरी लेवल होगा कक्षा आठ तक के लिए पूछा जाएंगे क्वेश्चन, सेकेंडरी लेवल होगा nine to eleventh, college level होगा आफ्टर ट्वेल्थ और जनरल पब्लिक के लिए भी ये एग्जाम होगा। तो गौ विज्ञान प्रचार प्रसार एग्जाम राष्ट्रीय कामधेनु आयोग द्वारा किया जाएगा, जो कि हंड्रेड मार्क्स का होगा, हिंदी, इंग्लिश और बारह रीजनल लैंग्वेज में अवेलेबल होगा, यानी कि फोर्टीन लैंग्वेजेस होगी। वन ड्यूरे वन आवर की ड्यूरेशन का एग्जाम होगा, आपको याद रखना है। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग ministry of fisheries, animal husbandry and dairying के तहत स्थापित किया गया था फरवरी 2019 में। पर्पस क्या है? जो इंडिजिनस काउ ब्रीड है उसको डेवलप करना। अच्छा, राष्ट्रीय कामधेनु मिशन के लिए आपको याद ही होगा, या राष्ट्रीय गोकुल मिशन, सॉरी राष्ट्रीय गोकुल मिशन के लिए 750 करोड़ अनाउंस किए गए थे इंडिजिनस बोवाइन ब्रीड को डेवलप करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड में सेपी की सेवन लैब्स जो है बन रही हैं, उन सेवन में से जो एक इंडिया में बन रही है उसका इनॉग्रेशन किसने किया है? तो सेपी की इंडियन लैब का इनॉग्रेशन किया गया है डॉक्टर हर्षवर्धन, फरीदाबाद में बन रही है। CEPI coalition for epidemic preparedness innovation, ये लैब का सेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है। ऑल ओवर वर्ल्ड में सेवन लैब्स बन रही है, जिसमें से एक इंडिया में बन रही है जिसका नाम है सेपी। इस सेपी लैब का इनॉग्रेशन किया है डॉक्टर हर्षवर्धन ने। किसने किया है? डॉक्टर हर्षवर्धन ने। जो फरीदाबाद में trans, translational health science and technology institute है, वहीं पर ये सेपी लैब बन रही है। और जो, जो transnational health science and technology institute है, डिपार्ट, डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक्नोलॉजी का इंस्टीट्यूट है, जिसको मान्यता प्राप्त है national accreditation board for testing and calibration laboratories द्वारा।
एनएबीएल क्या है? एनएबीएल 1988 में इसकी स्थापना हुई थी, गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। एन वेंकटेश्वरन इसके सीईओ हैं। एनएबीएल द्वारा ही भारत की जितनी लैब होती हैं उनको एक्रीडिटेट यानी मान्यता प्रोवाइड की जाती है। तो T H S T I lab Faridabad में है और वहीं पर सेपी लैब बन रही है, वर्ल्ड में सेवन बन रही है जिसमें से एक इंडिया में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एमईज एमएसएमईज को सोलर फाइनेंसिंग सॉल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए सिडबी के साथ किसने हाथ मिला लिया है? तो रिसेंटली टाटा पावर ने, टाटा पावर ने सिडबी के साथ हाथ मिलाया है एमएसएमईज को सोलर फाइनेंसिंग सॉल्यूशन प्रोवाइड करने के लिए। ये देख लीजिए, अभी तक जो एमएसएमईज हैं वो roof top roof top solar segment में काम नहीं कर रही हैं, लेकिन अब टाटा पावर ने सिडबी के साथ एक एग्रीमेंट किया है जिसके तहत ऐसे एमएसएमईज को लोन दिया जाएगा जो रूफ टॉप सोलर सेगमेंट में काम कर रही होंगी। आप यहाँ देख सकते हैं एमएसएमईज की हेल्प की जाएगी, फाइनेंसिंग सोल्यूशन प्रोवाइड किया जाएगा। और ख़ास बात क्या है कि कोलेट्रल फ्री, बिना किसी कोलेट्रल के उनको लेस इंटरेस्ट पे यानी कि दस परसेंट से कम इंटरेस्ट रेट पर लोन प्रोवाइड किया जाएगा ताकि सोलर सेक्टर में ग्रोथ के लिए वो काम कर सके। तो ये उन एमएसएमईज को फ़ायदा पहुंचाएगा जो चाहे वो ऑफ ग्रिड काम कर रही हैं या फिर ऑन ग्रिड सोलर कनेक्शन के लिए काम कर रही हैं। इसके लिए सिडबी और टाटा पावर ने आपस में एग्रीमेंट किया है। सिडबी आप जानते होंगे small industries development bank of India 1990 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर बहुत पूछते हैं इसका, लखनऊ में है। सीएमडी कौन इसके? देवेंद्र कुमार सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट 2021 किसने रिलीज़ किया है? तो हर बार की तरह इस बार भी वर्ल्ड बैंक ने ही इसको रिलीज़ किया है। पढ़ लेते हैं इसके विषय में। वर्ल्ड बैंक द्वारा ग्लोबल इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट जारी किया गया है जिसमें बताया गया है कि इंडिया की जो एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट है वो फिनेंशियल ईयर 2022 के दौरान 5.4 परसेंट रहेगी, 5.4 परसेंट रहेगी और नेक्स्ट ईयर यानी 2022 से 2023 के लिए 5.2 परसेंट रहेगी। तो जहां हमारा इकोनॉमिक सर्वे बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमिस्टिक है, 11.7 परसेंट के आसपास ग्रोथ रेट दिखाई है, वहीं वर्ल्ड बैंक ने दिखाई है कि नेक्स्ट ईयर यानी 2021-22 जो फिनेंशियल ईयर है उसमें इंडिया की ग्रोथ रेट 5.4 परसेंट से ऊपर नहीं रहने वाली है। वहीं जो ग्लोबल इकोनॉमी की बात की गई है वर्ल्ड इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट में, उसमें कहा गया है फोर परसेंट, चार परसेंट ही ग्लोबल इकोनॉमी की ग्रोथ रेट रहेगी। ये जो आपका वर्ल्ड इकोनॉमिक प्रॉस्पेक्टस रिपोर्ट है ये एक सेमी एनुअल रिपोर्ट है, किसकी? वर्ल्ड बैंक की, यानी सिक्स मंथ में रिलीज होती है। वर्ल्ड बैंक की बात कर लेते हैं, 1944 में स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन डीसी में। टोटल 190 मेंबर हो गए हैं मेरे ख्याल से, 180 थे, बाद में एंडोरा जो ऐड हुआ है अब इसका भी मेंबर हो गया है। डेविड मालपास इसके प्रेसिडेंट हैं, इसके प्रेसिडेंट हैं। एमडी एंड सीईओ कौन है? अंशुला कांत। और चीफ इकोनॉमिस्ट कौन अपॉइंट हुई हैं? कार्मेन रीनहार्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, recently fintech innovation centre setup करने के लिए फिनटेक इनोवेशन सेंटर सेटअप करने के लिए IIT Kanpur and foundation for innovation and research in science and technology के साथ किसने पार्टनरशिप की है? तो फिनटेक इनोवेशन सेंटर सेटअप करने के लिए पीएनबी द्वारा इन दोनों के साथ पार्टनरशिप की गई है। ये देख लीजिए, पंजाब नेशनल बैंक, इन्होंने आईआईटी कानपुर और फर्स्ट के साथ एक पार्टनरशिप की है फिनटेक इनोवेशन सेंटर स्थापित करने के लिए। फिनटेक क्या होता है? फिनेंशियल टेक्नोलॉजी। तो फिनेंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड इनोवेशन को अचीव करने के लिए या फिर बूस्ट करने के लिए पीएनबी द्वारा आईआईटी कानपुर के साथ साथ और फर्स्ट जो फर्म है उसके साथ पार्टनरशिप की गई है। तो फिनेंस टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सॉल्यूशंस प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके लिए एग्रीमेंट हुआ है पंजाब नेशनल बैंक और आईआईटी कानपुर के बीच और फर्स्ट आप याद रखिएगा। पीएनबी की बात करें तो मई 1894 को इसकी स्थापना कहाँ हुई थी? लाहौर में। लाला लाजपत राय द्वारा इसकी स्थापना हुई थी। हालांकि अब इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। एस एस मल्लिकार्जुन राव इसके हेड हैं। मोटो देख लीजिए, सॉरी टैगलाइन देखिए, the name you can bank upon. Next question है, जो यूएस आर्मी है उसके फर्स्ट चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर कौन अपॉइंट हुए हैं? तो वहाँ पे भी राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट काफ़ी प्रभावी है। यूएस आर्मी के first chief information officer appoint हुए हैं राज अय्यर। इंडियन ओरिजिन है तो नाम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया है। ये है राज अय्यर, यूएस आर्मी में first chief information officer appoint हुए हैं। आप देखिएगा डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के तहत जो हाईएस्ट रैंकिंग है वो राज अय्यर को मिली है। डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस के तहत जो इंडियन अमेरिकन सिविलियंस हैं उनमें हाईएस्ट रैंकिंग मिली है राज अय्यर को। मतलब कि काफ़ी सारे इंडियन अमेरिकन काम करते हैं डिपार्टमेंट ऑफ डिफेंस में, ये हाईएस्ट रैंकिंग है। राज अय्यर अब यूएस आर्मी के फर्स्ट चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर होंगे, जो कि 3 स्टार जनरल के बराबर ये रैंक है। यूएस में इलेक्शन हुआ था, आपको पता ही है, डेमोक्रेटिक जो पार्टी है उसके जीत गए हैं कौन? Joe Biden, forty six US president बन गए हैं। इससे पहले फोर्टी फिफ्थ कौन थे? डोनाल्ड ट्रंप, जो कि ओल्डेस्ट, सबसे अधिक एज के प्रेसिडेंट बने थे यूएस के। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉइल एंड वाटर को टेस्ट करने के लिए कृषि संजीवनी वैन रिसेंटली किस स्टेट गवर्नमेंट द्वारा लॉन्च की गई है? तो कृषि संजीवनी वैन कर्नाटक में लॉन्च की गई है। कहाँ पर? कर्नाटका में। ये देख लीजिए, कर्नाटका गवर्नमेंट ने कृषि संजीवनी वैन लॉन्च किया है सॉइल एंड वाटर की टेस्टिंग के लिए। ये स्टेट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट जो कर्नाटक का है उसने नेशनल कृषि विकास योजना के तहत ये कृषि संजीवनी वैन जो है रिलीज़ की है। आपके खेतों के पास जाएंगी, सॉइल टेस्ट करेंगी, मॉइस्चर क्या है, वाटर कंटेंट क्या है, ये सारा टेस्ट करेंगी। तो आपको याद होना चाहिए कृषि संजीवनी वैन कहाँ पे लॉन्च की है? कर्नाटक में। कर्नाटक बहुत इस समय चर्चा में है क्योंकि जो यहाँ का रेलवे प्लेटफॉर्म है हुगली, उसका नाम बदल के क्या किया जा रहा है? हुगली है या फिर हुबली है मेरे ख्याल से, उसका नाम बदल के श्री सिद्धरुद्धा रेलवे प्लेटफॉर्म किया जा रहा है, जिसकी लेंथ होगी 1505, 1505 मीटर। वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म होगा कर्नाटक में। सीएम कौन है? बी एस येदियुरप्पा। गवर्नर कौन है? बज्जू भाई वाला। ये नेशनल पार्क है, आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फायर सेफ्टी मेजर्स के विषय में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क कहाँ सेटअप होने जा रहा है? तो उड़ीसा में इंडिया का first fire safety park setup होने जा रहा है। ये देख लीजिए, उड़ीसा गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि फायर सेफ्टी मेजर्स के विषय में लोगों को अवेयर करने के लिए इंडिया का फर्स्ट फायर पार्क कहाँ पे स्थापित होगा? उड़ीसा में। उड़ीसा में कुछ दिन पहले ही जो उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उनके द्वारा अग्निशमन सेवा पोर्टल लॉन्च किया था। अग्निशमन सेवा पोर्टल लॉन्च किया था, जहाँ पर 16 फायर रिलेटेड सर्विसेज प्रोवाइड की गई हैं। तो अग्निशमन सेवा पोर्टल साथ ही साथ इंडिया के फर्स्ट फायर पार्क को याद रखिएगा, दोनों उड़ीसा में ही सेटअप होने जा रहे हैं। कुछ समय पहले ही उड़ीसा में I I I I M Indian Institute of Management Sambalpur की आधारशिला फाउंडेशन स्टोन रखी है पीएम मोदी ने। आई आई टी नहीं है, प्लीज़ आप करेक्ट कर लीजिएगा। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक, जिनको हीरो टू एनिमल अवार्ड मिला था पेटा द्वारा। गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। एशिया का लार्जेस्ट सॉल्ट वाटर लेक कहाँ है? चिल्का लेक उड़ीसा में ही है। उसके अलावा व्हीलर द्वीप का नाम बदलकर अब्दुल कलाम आइसलैंड लग दिया गया था, वो भी उड़ीसा में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एचडीएफसी बैंक के former managing director Aditya Puri, इन्होंने किस फर्म को ज्वाइन कर लिया है? तो आदित्य पुरी ने एक जानी मानी फार्मास्यूटिकल कंपनी स्ट्राइड्स ग्रुप को ज्वाइन कर लिया। किसको? स्ट्राइड्स ग्रुप को ज्वाइन कर लिया है। एचडीएफसी में अपने सारे शेयर बेच दिए हैं आदित्य पुरी ने और अब स्ट्राइड्स ग्रुप को एक एडवाइजर के तौर पर ज्वाइन कर लिया है। स्ट्राइड्स ग्रुप एक ग्लोबल फार्मास्यूटिकल कंपनी है, हेडक्वार्टर कहाँ है? बेंगलोर में, जिसको आदित्य पुरी ने एक एडवाइजर के तौर पर ज्वाइन कर लिया है। तो ये कंपनी देखिए फेमस हो गई है एक पर्सन की वजह से। तो एक व्यक्तित्व होता है किसी इंसान का कि कभी किसी कंपनी की वजह से कोई पर्सन फेमस होता है, जैसे सुंदर पिचाई कंपनी की वजह से फेमस हैं, लेकिन जब सुंदर पिचाई की वजह से गूगल फेमस हो जाए तो ये होता है व्यक्तित्व। जैसे आदित्य पुरी की वजह से आज ये कंपनी जो है हाईलाइट में है। बात करते हैं एचडीएफसी बैंक की, क्योंकि क्वेश्चन यही आएगा। Housing development and finance corporation full form है इसका। हेडक्वार्टर नाइनटीन सॉरी स्थापना हुई थी 1994 में, हेडक्वार्टर है मुंबई में। वर्तमान में सीईओ कौन है? शशिधर जगदीशन। कुछ समय पे ही, कुछ समय पहले ही एचडीएफसी बैंक ने चीफ रिस्क ऑफिसर किसे अपॉइंट किया है? सन्मय चक्रवर्ती को। और ये टैगलाइन देख लीजिएगा, वी अंडरस्टैंड योर वर्ल्ड. ये लास्ट क्वेश्चन आज का, दो फेमस पर्सनालिटीज़ हैं, माइकल किंडो, सत्य पॉल, दोनों का निधन हो गया। ये देख लीजिए, ये हैं माइकल किंडो, रिसेंटली इनका निधन हो गया। उड़ीसा से बिलोंग करते थे माइकल किंडो। ओलंपिक में ब्रॉन्ज प्राइज भी जीत चुके थे, हॉकी से रिलेटेड थे माइकल किंडो। आप ये देखिएगा उड़ीसा से बिलोंग करते थे। दूसरे कौन से? फेमस फैशन डिजाइनर सत्य पॉल, इनका भी निधन हो गया, दिल्ली से बिलोंग करते थे सत्य पॉल और माइकल किंडो। आप दोनों का नाम देखिएगा। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है, आई होप कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, good bye and जय हिंद।